Hello my dear friends, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Pathmaker में। मेरा नाम है सौरभ और दोस्तों अब हम बात करेंगे RRB NTPC एग्जाम की, जो कि 8 जनवरी को फर्स्ट शिफ्ट को हुआ था और उसमें भी हम बात करने वाले हैं दोस्तों जीके के क्वेश्चन की। कौन कौन से जीके के क्वेश्चन आए थे दोस्तों, हम 100% रियल क्वेश्चन की बात करेंगे और आगे के क्वेश्चन का अनुमान भी लगाएंगे कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैं आपको एक ओवरऑल रिव्यू दे दूँ, जो RRB NTPC का एग्जाम आ रहा है उसमें ना केवल मैथ और रीजनिंग ही आसान आ रही है, बल्कि जीके भी कुछ ज़्यादा अच्छी लेवल की देखने को नहीं मिल रही। हाँ, कोई भी एवरेज स्टूडेंट उसमें दोस्तों 25 से 30 क्वेश्चन आराम से अटेम्प्ट कर पा रहा है जीके के। 10 से 15 क्वेश्चन दोस्तों ऐसे आ रहे हैं जो कि कुछ लेवल के हैं, जो कि एवरी या फिर हर स्टूडेंट हम कह सकते हैं नहीं कर पा रहा, कोई ज़्यादा मेहनत करने वाला स्टूडेंट ही कर पा रहा है। ठीक है, ओवरऑल अगर बात की जाए तो क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन का लेवल वो आसान ही आ रहा है। ठीक है, देखिए दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या आया था, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है। देखिए दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबेरा। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों। इससे पहले भी मैंने आपको बताया था, जो इससे पहले के एग्जाम हुए थे दोस्तों, मैंने उसमें बताया था दो देशों की राजधानी पूछी थी। एक तो पूछी थी दोस्तों उसमें साउथ अफ्रीका की और एक देश की और पूछी गई थी। तभी मैंने आपको बोला था कि जितने भी आपके आसपास वाले देश हैं या फिर जिनसे हमने कोई ना कोई संधि की है, उनकी जरूर आप क्या कीजिए, राजधानी याद कर लीजिए। इसको इसमें ही पूछ लेगा दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है दोस्तों, क्या है, कैनबेरा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या आया था, इंटरपोल का मुख्यालय क्या है। देखिए दोस्तों, मैं आपको जितने भी विश्लेषण किए जा रहे हैं उसमें हर विश्लेषण में मैं आपको बोलता हूं कि आप क्या कीजिए दोस्तों, जितनी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके बारे में ज़रूर पढ़िए दोस्तों। यूनिसेफ, यूनेस्को, इंटरपोल, ठीक है, और दोस्तों क्या है हमारा इंटरनेशनल कोर्ट, WTO, WHO, इन सभी के बारे में आप दोस्तों पढ़ के जाएं। इनसे क्वेश्चन हर शिफ्ट, ऐसा कोई भी शिफ्ट अभी तक RRB NTPC का नहीं हुआ जिसमें इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे ना पूछे गए हों। तो दोस्तों इंटरपोल का मुख्यालय क्या है, देखिए दोस्तों इसकी स्थापना मैं आपको बता दूं सन 1923 में हुई थी। इसका जो मुख्यालय है वो दोस्तों लियोन फ्रांस में है। ठीक है, इंटरपोल मतलब इसको दोस्तों हम इंटरनेशनल पुलिस भी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखिए, क्वेश्चन नंबर 3 आया था, भारतीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है। देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने आपको जीके बूस्टर सीरीज के माध्यम से कवर करा रखा था। लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है दोस्तों, भारत के जो झंडा है, भारतीय ध्वज है, उसका 3:2 है। ठीक है, और ये फेवरेट क्वेश्चन है दोस्तों एसएससी का भी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 4 क्या आया था, देखिए तमाशा लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है। देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने आपको जीके बूस्टर सीरीज के माध्यम से कवर करा रखा था। तमाशा लोक नृत्य संबंधित दोस्तों महाराष्ट्र से। लोक नृत्य और दोस्तों जो महोत्सव हैं, त्यौहार हैं, वो जरूर कवर करके जाएं। हर शिफ्ट में एक ना एक क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिल रहा है। ठीक है, तमाशा कहाँ से संबंधित है, महाराष्ट्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, घाघरा नदी किस नदी की एक सहायक नदी है। देखिए दोस्तों नदियों से रिलेटेड आज दो क्वेश्चन देखने को मिले हैं। घाघरा नदी दोस्तों किससे रिलेटेड है, गंगा नदी से सहायक है, गंगा नदी की सहायक नदी है। और आपसे पूछ रहा जाए दोस्तों गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, तो जमुना नदी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था दोस्तों, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है। देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने आपको जी के सीरीज के माध्यम से कवर करा रखा है। मीठे पानी की सबसे बड़ी झील दोस्तों कौन सी है, वो है दोस्तों लेक सुपीरियर या फिर सुपीरियर झील भी आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, इससे बढ़ने से पहले, नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ने से पहले आप ध्यान रखेंगे, सबसे गहरी झील याद कीजिए आप, भारत की सबसे खारे पानी की झील याद कीजिए दोस्तों, विश्व की सबसे बड़ी झील याद कीजिए, मतलब कि जितने भी झील से रिलेटेड संबंधित प्रश्न है दोस्तों, झीलों के अध्ययन को क्या कहते हैं वो भी आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सात आया था, फीफो का पूर्ण रूप क्या है। देखिए दोस्तों, एक कैंडिडेट से हमें पता लगा है कि उसमें फीफा की पूछी गई थी और एक कैंडिडेट ने हमें बताया था दोस्तों फीफो की फुल फॉर्म पूछी गई थी। दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा अगर आपका इस शिफ्ट में एग्जाम था तो फीफो की फुल फॉर्म आई थी या फीफा की फुल फॉर्म आई थी। तो दोस्तों फीफो की फुल फॉर्म तो होती है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। क्या होती है दोस्तों? फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या आया था, क्वेश्चन नंबर आठ, वर्ल्ड बैंक के वर्तमान सीईओ कौन है। देखिए दोस्तों मैं आपको हर बार कह रहा हूँ, क्या कीजिए आप, ये जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है इन सभी के बारे में जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। वर्ल्ड बैंक के वर्तमान सीईओ कौन है या फिर दोस्तों चेयरमैन आप कह सकते हैं, डायरेक्टर भी कह सकते हैं, कौन है? डेविड आर मालपास है। ये क्वेश्चन मैंने आपको जी के बूस्टअप सीरीज के माध्यम से कवर करा रखा था। देखिए दोस्तों वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के बारे में जरूर पढ़ के जाएंगे दोस्तों आप। वर्ल्ड बैंक को हम international bank for reconstruction and development के नाम से भी जानते हैं और इन दोनों को दोस्तों ब्रेटन वुड ट्विंस के नाम से हम जानते हैं। इन दोनों को, वर्ल्ड बैंक को और आईएमएफ को। वर्ल्ड बैंक से रिलेटेड आपसे पूछ लिया गया, अब आने वाले पेपर में आपसे पूछा जा सकता है दोस्तों आईएमएफ से संबंधित, मतलब कि I F, IMF के जो सीईओ हैं क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा, उनसे संबंधित प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ आया था दोस्तों, ग्लूकोज किसके टूटने से बनता है। देखिए दोस्तों इसका आंसर था सुक्रोज के टूटने से बनता है। देखिए दोस्तों सुक्रोज, फ्रक्टोज, लैक्टोज, इनसे संबंधित प्रश्न जरूर आने की संभावना है। सबसे जो नेचुरल सबसे मीठा होता है दोस्तों उसको याद करेंगे आप, जरूर याद करके जाइएगा, ठीक है। दूध में दोस्तों मीठेपन का कारण क्या होता है, ये सभी आप याद करके जरूर जाइएगा। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस आया था, लाल बाल पाल, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल के अलावा गरम दल के सदस्य कौन थे। देखिए दोस्तों ये मैंने आपको बताया था जो कांग्रेस पार्टी का विभाजन हो गया था उसमें दोस्तों नरम दल और गरम दल में पार्टी बढ़ गई थी। तो दोस्तों गरम दल का जो नेतृत्व किया जा रहा था वो किया जा रहा था दोस्तों लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल। और इनके अलावा एक सदस्य पूछे थे दोस्तों, तो एक अलग जो एक अलग सदस्य है वो है दोस्तों अरविंदो घोष, ठीक है, जो कि गरम दल के नेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह आया था, भारतीय विज्ञान दिवस कब मनाया था। देखिए दोस्तों हर शिफ्ट में एक ना एक क्वेश्चन आपको डे से देखने को जरूर मिल रहा है दोस्तों, डे जरूर कवर करके जाइए। क्वेश्चन मैंने आपको जी के बूस्टर सीरीज के माध्यम से कवर करा रखा था। भारतीय विज्ञान दिवस कब मनाया था दोस्तों, अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है भारतीय विज्ञान दिवस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। देखिए क्वेश्चन नंबर बारह क्या आया था, भारत की प्रथम यात्री रेल का नाम क्या था। देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने आपको जी के पुशअप सीरीज के माध्यम से कवर करा रखा था। भारत की प्रथम यात्री रेल जो चली थी दोस्तों कब चली थी, सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को चली थी, लॉर्ड डलहौजी के काल में चली थी, चौंतीस किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करी थी, मुंबई से थाने के बीच में चली थी। और दोस्तों इसका नाम क्या था, ब्लैक ब्यूटी नाम था। इसके बाद दोस्तों तीन फरवरी उन्नीस सौ पच्चीस को भारत की पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन चली थी, इसका नाम डेक्कन क्वीन था। भारत की प्रथम महिला रेलवे ड्राइवर जो बनी थी दोस्तों, प्रथम महिला लोको पायलट बनी थी वो सुश्री मुमताज कत्थावाला और सुरेखा यादव, ये दो बनी थी दोस्तों। ये सभी के सभी क्वेश्चन मैंने आपको कितनी बार जीके बूस्टअप सीरीज के माध्यम से कवर करा रखे हैं। देखिए दोस्तों मैं आपको ऐसे ही नहीं बोलता था कि आपको जीके बूस्टअप सीरीज से आपको डायरेक्टली क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, आप देख सकते हैं दोस्तों देखने को मिल ही रहे हैं आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तेरह, अम्ल और क्षार में क्या समानता होती है। देखिए दोस्तों एसिड और बेस में एक ही समानता होती है, क्या है वो, वो वाटर में क्या है, आयन प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह आया था, आसियान का फाउंडिंग मेंबर कौन है। देखिए दोस्तों आसियान का फाउंडिंग मेंबर कौन है, आसियान के फाउंडिंग मेंबर पांच थे। देखिए दोस्तों मैं बताता हूँ आपको, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand और इसकी स्थापना जो की गई थी दोस्तों सन उन्नीस सौ सड़सठ में की गई थी, ठीक है। कब की गई थी दोस्तों? एसो ये क्या है दोस्तों, आसियान क्या है, association of South East Asian nation है, ठीक है। Association of South East Asian nation है दोस्तों। इसके स्थापना नाइनटीन सेवेंटी सेवन में की, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में की गई थी। इसके जो मुख्यालय वो जकार्ता में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पंद्रह आया था, विरूपाक्ष मंदिर किस भगवान को समर्पित है? तो दोस्तों विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पे, हम्पी कर्नाटक में स्थित है विरूपाक्ष मंदिर, और ये भगवान शिव को समर्पित मंदिर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सोलह आया था, हाई ब्लड प्रेशर में कौन सी दवाई देने की सलाह दी जाती है? देखिए दोस्तों यहाँ पे हमें एक कैंडिडेट बताया था दोस्तों, दवाई का नाम नहीं था, वहाँ पे क्या था, एक घरेलू नुस्खों के बारे में पूछा गया था दोस्तों, कम नमक खाएं, ऐसे ये ऑप्शन पे मतलब कि डिपेंड करता था इसका आंसर, ठीक है, हाई ब्लड प्रेशर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या आया था, समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में दिए गए हैं? देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन भी मैंने आपको जीके बूस्टर सीरीज के माध्यम से कवर करा रखा था। समानता का अधिकार दोस्तों आर्टिकल फोर्टीन में बताया गया, ठीक है ना, समानता का अधिकार। वैसे दोस्तों अगर आपसे पूछ रहा है दोस्तों, देखिए समानता का अधिकार बताया गया इसमें आर्टिकल फोर्टीन, जैसे कि जैसे कि दोस्तों स्वतंत्रता का अधिकार चौदह से अठारह दिए गए उसमें बताया गया है, ठीक है। और अब हम बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये समानता का अधिकार पूछा गया दोस्तों आपसे, अब आने वाले शिफ्टों में आप जरूर कवर करके जाइएगा। जो आर्टिकल नाइनटीन में दोस्तों आपको स्वतंत्रता दी गई है उससे रिलेटेड दोस्तों शोषण के विरुद्ध अधिकार पढ़ लीजिएगा आप, और आपका संवैधानिक उपचारों का अधिकार जिसको भीमराव अंबेडकर में भीमराव अंबेडकर ने दोस्तों क्या बोला था, संविधान की आत्मा कहा था, ठीक है, वो सभी आप कवर करके जरूर जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर अठारह आया था, फ्रांस का सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार किस भारतीय को मिला है? देखिए दोस्तों फ्रांस का सबसे बड़ा जो फ्रांस जो नागरिक पुरस्कार है वो हमारे इसरो के जो चेयरमैन है के सिवान, उनको दिया गया है, ठीक है। देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आया था क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह था दोस्तों, डॉल्फिन नदी किस नदी, डॉल्फिन जो है वो किस नदी में पाई जाती है? देखिए दोस्तों जो डॉल्फिन है वो पाई जाती है गंगा नदी में, ठीक है। कहाँ पाई जाती है दोस्तों? गंगा नदी में पाई जाती है डॉल्फिन, ठीक है। और डॉल्फिन को ही दोस्तों ये हमारे जल मतलब कि इसको गंगा नदी में जो पाई जाती है डॉल्फिन, ये साफ पानी वाली डॉल्फिन है। और ये अब मतलब अब पानी जो है स्वच्छता तो नहीं रही इतनी, तो इसलिए इनकी जो है संख्या घटती जा रही है, ठीक है। और दोस्तों इसको हम जलीय पशु भी कहते हैं, भारत का जलीय पशु भी है डॉल्फिन, ठीक है। देखिए दोस्तों हमें इतने ही क्वेश्चन मिल पाए, अगर आप इससे भी ज़्यादा क्वेश्चन जानते हैं दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों ऐसा कोई भी क्वेश्चन जो हमने आपको बताया और आपकी शिफ्ट में वो नहीं आया था तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा, ताकि हम अपने आप को और इंप्रूव कर सकें। चलिए दोस्तों विदा लेते हैं अब आपसे, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, जय हिंद जय भारत।